नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. भारत के चीफ जस्टिस ने एक टिप्पणी करके नरेंद्र मोदी की सरकार का चेहरा लाल कर दिया है। दरअसल डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच समलैंगिक विवाह वाले मामले की सुनवाई कर रही थी। इस सुनवाई के दौरान दोनों पक्षों के वकील अपना अपना पक्ष रख रहे थे। इसी दौरान चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने एक ऐसी बात कह दी जिससे वहां खड़े सारे लोग हक्के बक्के रह गए, क्योंकि यह टिप्पणी सीधे सीधे मोदी सरकार के कामकाज पर थी। उन्होंने कहा कि अगर सरकार के सारे फैसले ठीक ही होते तो अदालत की क्या ही जरूरत थी। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ सरकारों पर अपनी बेबाक टिप्पणियों के लिए मशहूर हैं। आपको याद हो तो मणिपुर के मामले में उन्होंने कहा था कि ऐसा लगता है जैसे वहां सारा सिस्टम धराशायी हो गया है। महिलाओं की नग्न परेड का वीडियो आने के बाद मामले का खुद संज्ञान लेते हुए 20 जुलाई को चंद्रचूड़ सुनवाई के लिए बैठे थे। कोर्ट की कार्यवाही शुरू होते ही चीफ जस्टिस ने कहा था कि संवैधानिक अधिकारों का ऐसा हनन हमारी बर्दाश्त से बाहर है। केंद्र और राज्य सरकारें इस पर रिपोर्ट दें, हम संतुष्ट नहीं हुए तो सुप्रीम कोर्ट खुद जरूरी निर्देश देगा। चंद्रचूड़ के इस रुख ने मणिपुर पर मोदी सरकार के निकम्मेपन की धज्जी उड़ा डाली थी। चंद्रचूड़ वो जज हैं जिन्होंने निजता के अधिकार पर 41 साल पहले अपने ही पिता जस्टिस वाई वाई चंद्रचूड़ के फैसले को पलट दिया था। उन्होंने लिखा था, निजता का अधिकार संविधान में निहित है। यह अनुच्छेद 21 के तहत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी से निकल कर आता है। हम इसकी अवहेलना नहीं कर सकते। खैर, हम ताजे मामले पर आते हैं कि आखिर उन्हें क्यों लगता है कि मोदी की सरकार के फैसले ठीक नहीं हैं और इसलिए कोर्ट को बार-बार उन पर बात करनी पड़ती है या करनी चाहिए। दरअसल समलैंगिक विवाह पर सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार के वकील ने बोल दिया कि एलजीबीटी जोड़ों के अधिकारों पर अदालतें फैसला नहीं दे सकती, ये उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर की बात है और ऐसा करना अलोकतांत्रिक होगा, अनडेमोक्रेटिक। इस पर चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ तमतमा उठे। उन्होंने बाकायदा अपनी प्रतिक्रिया को कानूनी तरीके से अपने फैसले में विस्तार से न केवल लिखा बल्कि उसकी व्याख्या भी की। चीफ जस्टिस ने अपने फैसले में कहा कि अगर चुनी हुई सरकार के सभी फैसले पूरी तरह से लोकतांत्रिक ही हो और मूल अधिकारों के उद्देश्यों को पूरा ही करते हो तो फिर अदालतों की क्या जरूरत है, जिनका काम ही है कानून की व्याख्या करना।
जिनका काम ही है कानून की व्याख्या करना। अदालत का तो काम ही यही है कि जब सरकार संवैधानिक मसलों पर गलती करे तो उसके फैसलों की समीक्षा करे। चंद्रचूड़ ने कहा कि हमारे संविधान में ऐसे ही लोकतंत्र की बात की गई है जिसमें सभी की बराबर जरूरत है। हमारा संविधान ये नहीं कहता कि संवैधानिक लोकतंत्र का मतलब केवल चुनावी लोकतंत्र है। हमारे संविधान की व्यवस्था में चुनाव और सरकार के अलावा दूसरे संस्थानों की भी अपनी भूमिका है और वो बिल्कुल सरकार के फैसलों की समीक्षा कर सकते हैं। असल में संविधान में लोकतंत्र की कोई संकीर्ण परिभाषा तय नहीं की गई है। इतना ही नहीं, चीफ जस्टिस ने समलैंगिक विवाह के मामले में मोदी सरकार की राय को संकीर्ण यानी तंग सोच वाला बताया और इसे उन्होंने लोकतंत्र के साथ उसकी सोच से जोड़कर बखिया उधेड़ डाली। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र को लेकर आपकी जो परिभाषा है वो ठीक नहीं है और ये संकीर्ण मानसिकता है। उन्होंने मोदी सरकार को याद दिलाया कि मत भूलिए, शिक्षा का अधिकार कानून अदालत की दखल के बाद ही बना था और इसके बाद ही इसे मूल अधिकारों के तौर पर लागू करने का रास्ता खोला। आप जानते ही हैं कि एक लंबी सुनवाई के बाद 17 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिक शादियों को लेकर अपना फैसला सुनाया था। कोर्ट ने समलैंगिक शादियों की मान्यता की मांग को खारिज करते हुए कहा था कि यह काम अदालत का नहीं है। पांच जजों की संविधान पीठ ने सर्वसम्मत फैसले में कहा था कि शादी करना कोई मौलिक अधिकार नहीं है। कोर्ट ने कहा कि समलैंगिक विवाह को मान्यता देना संसद के अधिकार क्षेत्र में है और हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करने जा रहे हैं। लेकिन सरकार के वकील को अंदाजा नहीं रहा होगा कि चीफ जस्टिस शादी ब्याह के मुकदमों को लोकतंत्र की परिभाषा तक खींच ले जाएंगे और मोदी सरकार के लिए एक शर्मनाक स्थिति खड़ी हो जाएगी। लेकिन ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ है साहब। इसी साल 25 जुलाई की बात है, नागालैंड में महिलाओं के लिए आरक्षण के मुद्दे पर एक अवमानना याचिका पर सुनवाई चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सवाल किया था कि बताइए, नागालैंड में स्थानीय निकाय चुनाव में महिलाओं के लिए आरक्षण का कानून लागू होता है या नहीं होता है। जवाब में केंद्र की ओर से पेश हुए additional solicitor general K M Nataraj ने जवाब दिया कि मिलॉर्ड, यह आरक्षण नागालैंड पर लागू होता है। इस पर जस्टिस संजय किशन कौल ने भड़कते हुए पूछा था कि अगर लागू होता है तो फिर इसे लागू किया क्यों नहीं गया? आप लोग कर क्या रहे हैं? राज्य में आपकी यानी भाजपा की सरकार है, आप दूसरे दलों की राज्य सरकारों के खिलाफ तो कड़ा रुख अपनाते हैं जो आपके प्रति जवाबदेह या जिम्मेदार नहीं है, लेकिन आप अपनी राज्य सरकारों के खिलाफ कुछ नहीं करते। इस पर सरकार की बोलती बंद हो गई थी। 2016 की बात है, दो ही साल हुए थे मोदी को आए हुए।
मोदी सरकार ने हाई कोर्ट्स में जजों की नियुक्ति की फाइल लंबे समय से लटका रखी थी। इस पर तत्कालीन चीफ जस्टिस टीएस ठाकुर की बेंच ने सख्ती दिखाते हुए सवाल किया था कि कर्नाटक हाई कोर्ट के कई कमरों में ताले लटके हुए हैं क्योंकि वहां जज नहीं है। क्या आप न्यायपालिका पर भी ताला लगाना चाहते हैं? आप किसी पूरी संस्था को आहिस्ता आहिस्ता जैम की स्थिति में नहीं ला सकते, हम आपको ऐसा नहीं करने देंगे। आप हमें प्रधानमंत्री कार्यालय और कानून मंत्रालय के सचिवों को समन भेजने पर मजबूर मत कीजिए। आपको बता दें कि जिस बेंच ने यह टिप्पणी की थी उसमें भी जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ शामिल थे। यह कथित तौर पर 18-18 घंटे काम करने वाले मोदी की सरकार के कामकाज की असलियत पर ऐसी टिप्पणी थी जिसने उसे शर्मिंदा कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट का धैर्य अचानक नहीं टूटा था। इसके पहले भी कोर्ट कह चुका था कि हम जजों की नियुक्ति में लॉक जाम को बर्दाश्त नहीं करेंगे। सरकार को जवाबदेही में तेजी लानी होगी क्योंकि न्याय का डिलीवरी सिस्टम चरमरा रहा है। सुप्रीम कोर्ट को यह टिप्पणी इसलिए करनी पड़ी थी कि केंद्र सरकार ने हाई कोर्ट्स में जजों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने में काफी देर करने के लिए उच्च न्यायालयों को ही जिम्मेदार ठहरा दिया था। ठीक एक साल पुरानी बात है, तारीख थी 23 नवंबर 2022। 1985 बैच के आईएएस अफसर अरुण गोयल ने उद्योग सचिव पद से 18 नवंबर को वीआरएस लिया था, जबकि केवल एक महीने और 12 दिन बाद 31 दिसंबर को वो खुद ही रिटायर हो रहे थे। लेकिन कमाल यह हुआ कि अरुण गोयल ने 18 नवंबर को वीआरएस लिया और 19 नवंबर को मोदी ने उन्हें चुनाव आयुक्त बना दिया। इस पर सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने उनकी नियुक्ति की मूल फाइल तलब कर डाली थी। फाइल देखने के बाद पीठ ने हैरानी जताते हुए कहा था कि चुनाव आयुक्त के अपॉइंटमेंट की फाइल बिजली की तेजी से क्लियर की गई। यह कैसा मूल्यांकन है कि आप हर मामले में इतनी ही तेजी दिखाते हैं। जस्टिस अजय रस्तोगी ने पूछा था कि वैकेंसी तो 15 मई से थी, तो 15 मई से 18 नवंबर के बीच आपने क्या-क्या किया, हमको बताइए। सरकार को ऐसा क्या हो गया था जो उसने सुपर फास्ट तरीके से नियुक्ति एक ही दिन में कर दी, एक ही दिन में प्रोसेस, एक ही दिन में क्लियरेंस, एक ही दिन में एप्लीकेशन, अपॉइंटमेंट, शपथ, सब। फाइल पूरे 24 घंटे भी नहीं घूम सकी। इस पर भी मोदी सरकार बुरी तरह घिर गई थी। लेकिन असल सवाल यह है कि लोकतंत्र को लेकर उसकी समझ और संवेदना बार-बार कटघरे में क्यों खड़ी होती रहती है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक जरूर कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।